किए सेव पामिimm Middle देजैंग्स आज हम सही अप्त विंजन पढ़ने जा रहे हृँ किसे कहते है जब दो विंजन एक साथ आते हैं तो में हम सहीवतर वह देंजन करतें 어r job दूसरा स्वर सहीध होता है और anayya किसी और मात्रा के साथ होता है उसे हम सहीवतर वहतर अपस में अलग अलगता है कैसे मिलता है? कैसे हम आधा अक्ष्या लिखते हैं ना। वो स्वर रहीद होता है आ रहीद उसना A मिला मुझे नहीं होता हूँ यह हमने पहले ही बढ़ लिए याज आज हम बढ़ांगे कि उनको हम दो वड़नों को कैसे मिलाते ही जैसे कुछ वेंजन ऐसे होते हैं, जिन में पाई होती है, पाई हतार खड़ी रेखा होती है, ऐसे, होती है ना, किसकिस में होती है, ग, आना, सीधी रेखा है, तो इसको हम लिखते समय क्या करेंगे, इसकी पाई हटा देंगे, एसे, आदा, ये स्वर रहित हो गया, इसी तरह न मैं भी पाई हटा देंगे आदाद अब इसके साथ दूसरा वेंजन मिलाएंगे कैसे? जैसे बगी बग आदाग गी कन्या क आदान या यह सईयुत वेंजन यह स्वर रही थे और यह स्वर सही थे यह भी स्वर रही थे यह स्वर सही थे और या किसी और स्वर के साथ भी हो सकता है यह और यह और के बिना पता है अब कुछ व्यांजन ऐसे होते हैं जिन में पाई होती है लेकिं बीजना होती है इनको हम आदा करने के लिए क्या गरते हैं, इसके आगे का जो गुमावदार हिस्सा होता है, उसको हटा देते हैं, आदा करके से लिखते हैं, ऐसे, आदा फ़र, ऐसे, है ना, जैस, इसे हमने लिखा, क्या, ये जो गुमाव है, उसको हमने हटा दिया, ठीक है, फिर गिरफ्ट, गिरफ्ट, कुछ व्यंजन ऐसे होते हैं जिन में पाई नहीं होती तो उनको हम आदा कैसे लिखेंगे स्वर्रहिक ट और ड उनको आदा दिखने के लिए हम क्या करेंगे इसके नीचे लगा दो जैसे हमको लिखना है गठर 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 गड़ा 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 हमने इसको स्वर्रहिक लिखने के लिए क्या किया हलनक लगा अब आते हैं रा के रूप रा जब किसी वेंजन सी जूड़ता है तो अपने पहले या बाद वाले वर्ण पर नीचे या उपर चिन्न के रूप में जोड़ता है कैसे देखिए करम कर से पहले जब कोई वेंजन स्वर्रहित होता है तो वो नीचे लगता है करम कर से पहले जब कोई वेंजन स्वर्रहित होता है तो वो नीचे मात्रा रूप में जोड़ता है करम ब्राम ठीक आम ट और ड में किस रूप में लगता है त र और को तो कहां चुड़ेगा यह ट्राप ट्राप ठीक इसी तरह से ड्राम में लिए यह भलनते और यह मात्रा क्लियर अब एक मात्रा उराती है कि देखिए हर्ष ह र और श अब यहां पर र स्वर रहित है जब र स्वर रहित होता है तो वो अपने बाद वाले वर्ड के उपर लगता है हर्ष क्लियर ऐसे ही करम क आदा र और म कहां चुड़ेगा संयुक्त व्यंजन दो भिन भिन व्यंजन जुड़कर संयुक्त व्यंजन बनते है इनमें से पहला व्यंजन स्वर रहित और दूसरा व्यंजन स्वर सहित होता है आओ देखें कौन सा व्यंजन कैसे संयुक्त होता है बीच में खड़ी पाई सीधी रेखावाले व्यंजन क मक्खे मक्खन भ दफ्तर हफ्ता अंत में खड़ी पाई सीधी रेखावाले व्यंजन च छ मक्छर अच्छा प प्य प्यार प्याज त्याग सत्य ध्याण मध्य स्थ बस्ता नमस्ते बिना खड़ी पाई वाले व्यंजन द्याण विद्याले विद्युत त्ठ चिथी गठर गठर बुढ़ जिन व्यंजनों की अंत में पाई होती है उन्ही स्वर्रहित करते समय उनकी पाई हटा दी जाती है जैसे बच्चा, सच्चा, आदे जिन व्यंजनों की बीच में पाई होती है उन्ही स्वर्रहित करते समय उनकी आगी का घुमाव हटा दिया जाता है जैसे पक्का, दफ्तर, आदे जिन व्यंजनों में कोई पाई नहीं होती है उन्ही स्वर्रहित करते समय उनकी नीचे हलंत लगा दिया जाता है जैसे विद्या, पट्टी, आदे कंधस्त करो जब दो बार व्यंजन साथ है आता तब पहला आधा लिखा है जाता सैयुक्त वर्ण ये व्यंजन कहलाते शब्त तभी सार्थक बन पाते आज हमने क्या क्या पढ़ा जब एक स्वर्रहित व्यंजन होता है और दूसरा स्वर्सहित होता है तो उसे हम सैयुक्त व्यंजन कहते हैं दो व्यंजन जब साथ में आते हैं पहला स्वर रहित होता है, दूसरा स्वर सहित होता है, तो उसे हम सहयुक्त लेंजन कहते हैं, और हमने क्या पढ़ा, रह के रूप, कितने चीन लेते रह के, वदेन, अन्सपर्ट, और रह, अब आपकी बारी, पेज नमबर 72, यहाँ पर कुछ चित्र दिये हैं, उनको देखक अब आपको उनके नाम लिखना है, और किसकी सहिता से, सहयुक्त लेंजन की सहिता से, देखिए, क्या है है, गड़ा, फिर मदुमक्खी, बस्ता, मगरमच, पुस्तर, रिक्षा, नमबर 2, दिये गए सहयुक्त लेंजनों से बनने वाले दो-दो शब्द लिखिए, यहाँ पर कुछ सहयुक्त लेंजन लिखें, उनसे बनने वाले तो-दो-शब्द, अस्त, रास्ता, गड़ा, बुड़ा, मक्खन, मक्खी, इकठा, गठर, शुद, बुद्धी, अच्छा, स्वच्च, नमबर 3, चित्र देखकर र के सही रुप का प्रयोग करो, का एका चित्र दी पहार, ग्रह, और ड्रम, आपको सहयुक्त लेंजन समझ में आगए, यास, अब आप ये एक्सिसाइज कंप्रिक करेंगे, और एक बार पुरे पार्ट को फिर से पढ़ेंगे, अगले पार्ट में हम संग्या पढ़ेंगे, बन दे मात्रम,